नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Biswajeet Researchcenter में। भारत के पास अब एक ऐसा हथियार का ऑफर दिया गया है जो भारत का एयर Defense क्षमता को और भी बढ़ा देगा और सही मायनों में ऐसे हथियार की भारत को इस वक्त सख्त ज़रूरत थी। दरअसल भारत के जो दुश्मन हैं चाइना और पाकिस्तान, ये भारत के खिलाफ एक षड्यंत्र रच रहे हैं और इनमें इसका साथ दूर दराज का एक देश टर्की, जिसको भारत ने मदद भी किया था, वो साथ दे रहा है। आप लोगों के मन में एक सवाल आया रहेगा कि चाइना और पाकिस्तान तो ठीक हैं, पर टर्की क्यों? तो आपको बताता चलूं कि टर्की को मुस्लिम वर्ल्ड का खलीफा बनने का एक पागलपन सर पे चढ़ा हुआ है और इसके लिए हर मुस्लिम कंट्री को कुछ भी मदद कर देता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान, ये तो पहले से ही एक मेंटल डिस्टर्ब देश है। और वहीं चाइना की बात करें तो चाइना भारत की प्रगति को रोकना चाहता है। अभी चाइना का मेन कॉम्पिटिटर भारत ही है जो उसे हर जगह पे मुंह की दे रहा है और चाइना को मुंह की खाने भी पड़ रही है। इन सभी देशों को पता है कि भारत अभी कितना स्ट्रांग है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि अभी टर्की का एक और कारण है इस ग्रुप में जोड़ने का चाइना और पाकिस्तान को, क्योंकि सभी जानते हैं टर्की एक ठीक ठाक देश है, लेकिन इसके पास सबसे बड़ी चीज जो है इसके पास ये है, आप समझ के चलिए drone की टेक्नोलॉजी थोड़ी बहुत इसके पास अच्छी टेक्नोलॉजी है। नॉट मैं अमेरिका से कंपेयर नहीं करूंगा, लेकिन हाँ इसके पास दूसरे देशों के मुताबिक एक अच्छी टेक्नोलॉजी है drone बनाने के लिए, ठीक है। और इन सबको पता है, इन तीनों देशों को, कि आप भारत से सामने की लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं और अगर आपने सामने की लड़ाई लड़ी तो भारत इन देशों का नक्शा कब बदल देगा ये किसी को पता नहीं चलेगा। इनको ये बहुत अच्छे से पता है। आज की डेट में भारत का एयर Defense सिस्टम इतना मजबूत है कि आप समझो इसको तोड़ पाना लगभग नामुमकिन है। और जब से भारत ने s400 लिया है और उसको चाइना और पाकिस्तान के बॉर्डर्स पर डिप्लॉय कर दिया है, और साथ ही हमारे भारत ने जो अपना bmd सिस्टम बनाया है, तब से तो आप समझ के चलिए बैलिस्टिक मिसाइल Defense सिस्टम जिसे कहते हैं bmd शॉर्ट फॉर्म में, तो भारत ने जब से इसको डिप्लॉय करना चालू किया है तभी से तो हमारा प्रोटेक्शन और और कड़क हो गया है। इन सब की वजह से सबको पता है कि भारत के पास अभी चार लेयर के Defense सिस्टम हैं। एयर Defense सिस्टम चार लेयर में है, जो कि हैं very short range, short range, medium range and long range. इन सबको लगाने के बाद आप बोलो कि भारत पर ना ही आप बैलिस्टिक मिसाइल से हमला कर सकते हैं, ना ही बड़े drone से हमला कर सकते हैं, ना ही क्रूज मिसाइल से हमला कर सकते हैं। इसका मतलब भारत एक मिसाइल प्रूफ कंट्री बन चुका है।
तो अभी ये सब देखते हुए इन देशों ने, चाइना, पाकिस्तान और टर्की ने एक प्लान बनाया कि जिसमें ये हमला तो करेंगे पर छुप के करेंगे और छोटे ड्रोन्स से करेंगे और वो भी एक साथ कई सौ की संख्या में भेज देंगे। और इन छोटे ड्रोन्स को पकड़ पाना बहुत ही मुश्किल होता है, चाहे दुनिया का आप कितना भी एडवांस रडार लेके आओ, कितना भी पावरफुल रडार लेके आओ, छोटे ड्रोन्स को मतलब डिटेक्ट करना और पकड़ना काफ़ी मुश्किल होता है। ये दिखने में तो छोटे होते हैं लेकिन डिस्ट्रक्शंस उस हिसाब से बहुत बड़ा करते हैं। और इन छोटे ड्रोन्स ने अपना कारनामा हमें या पूरी दुनिया को रशिया यूक्रेन युद्ध और अजरबैजान आर्मेनिया युद्ध में अपना कौशल ये दिखा चुके हैं। खबर ये निकल के आ रही है कि टर्की और चाइना दोनों पाकिस्तान को छोटे ड्रोन्स प्रोवाइड कर रहे हैं और सुनने में ये भी आ रहा है कि ये छोटे ड्रोन्स कई हजारों की संख्या में उनको दिए जा रहे हैं। आप लोगों से बहुत लोग बोलेंगे तो हमारे पास तो ड्रोन किलिंग छोटे सिस्टम्स हैं जिससे हम छोटे ड्रोन्स को मार सकते हैं, बीएसएफ के पास हैं, लेकिन वो एक दो ड्रोन्स को ही ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपके पास एक साथ में 200-300 ड्रोन्स भेज दिया गया, आप किसको ट्रैक करोगे? इसके लिए और मिसाइल्स भी मारोगे तो आपका मिलियंस ऑफ मिसाइल है, उसका drone एक दस बारह हजार का है, तो मिसाइल मारना भी एक आप समझ के चलो समझदारी की बात नहीं है, क्योंकि लॉस पैसे का हमको है। तो भारत इन छोटे ड्रोनों को निपटाने के लिए एक ऐसा सिस्टम चाहता था, या फिर बोले तो ऐसा anti drone system चाहता था जो कि सिर्फ drone मारने का स्पेशलिस्ट हो, वो भी एक लार्ज नंबर में, या फिर कहें तो एकदम ये महारत हासिल हो कि ये एक साथ में जो स्वार्म ड्रोन्स आते हैं, एक लॉट में आते हैं पचास सौ की संख्या में, इनको पूरे को एक साथ मार सके। ऐसे ही हथियार के तलाश में भारत था और ऐसा हथियार भारत को मिलने जा रहा है। आपको बताता चलूं, poland की एक कंपनी है जिसका नाम है एडवांस प्रोटेक्शन सिस्टम। इसने भारत को अपना एक ड्रोन किलर सिस्टम, जिसे हम स्काई कंट्रोल के नाम से जाना जाता है, वो ऑफर किया है। ये बहुत ही अच्छा ड्रोन किलर सिस्टम है। इसकी खासियत मैं आपको अगर बताऊं तो ये drone को तो मार सकता ही है, पूरे एक झुंड का अगर ड्रोन्स आ रहे हैं पूरे झुंड को भी मार के गिरा सकता है, और साथ ही साथ ये लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट या हाई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट दोनों को भी मार के गिरा सकता है। अभी लो फ्लाइंग और हाई फ्लाइंग मैं क्यों बोला हूं, जैसे आप अभी देखिए जो आपका पैराशूट ग्लाइडर से जैसे हमास ने के आतंक आतंकियों ने जैसे इसराइल में घुसकर हमला किया, निर्दोषों को मारा, तो वैसे जो सिस्टम्स आएंगे छोटे से छोटे या बड़े से बड़े, उनको भी डिटेक्ट करके वहीं पे उसको जैम या डिस्ट्रॉय कर सकता है या उनको नेस्तनाबूद कर सकता है। इस drone में यह भी खासियत है। आपको मैं बता दूं, ये लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स को तो करेगा ही करेगा, प्लस ये हाई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स को भी कर सकता है डिस्ट्रॉय। इसकी रेंज है वो बहुत अच्छी है इसके कैटेगरी के हिसाब से। इसकी रेंज पाँच किलोमीटर दूर तक ये मार के गिरा सकता है, पाँच किलोमीटर दूर से ही, और ये अपने दुश्मन को पाँच किलोमीटर के अंदर आने नहीं देगा, उसके पहले ही डिस्ट्रॉय कर देगा। और किसी भी चीज को डिटेक्ट करता है ये समय, वो छोटा से छोटा हो या बड़ा से बड़ा हो, अगर आप एक छोटा सा बॉक्स भी फेंकेंगे तो उसको भी ये डिटेक्ट कर लेता है और उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। ये लो फ्लाइंग में तो कहीं भी पकड़ सकता है, हाई फ्लाइंग में इसका रेंज तीन किलोमीटर ऊपर तक जो भी चीज उड़ रहा है उसको पकड़ सकता है, और दूरी जो है इसका डिस्टेंस कहाँ तक इसका रेंज है वो पाँच किलोमीटर की है। इसका सेटअप जो है ये एक बहुत कॉम्पैक्ट drone किलर सिस्टम है। इसका जो आप मैं आपको बताऊं, इसका मतलब साइज जो है बहुत कॉम्पैक्ट है। इसे आप चार पांच लोग मिलकर ही इसको सेटअप कर सकते हैं कहीं भी। ये पोर्टेबल है, आप कहीं भी इसको ले जाकर सेटअप कर सकते हैं और विद इन पाँच मिनट के अंदर ये रेडी टू फायर या रेडी टू अपना काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। अगर ये आप कहीं भी ले जा सकते हैं, मतलब माउंटेन टेरेन्स में दो आदमी भी मिलकर इसको कहीं भी डिप्लॉय कर सकते हैं और उठाकर फिर दूसरी जगह भी डिप्लॉय किया जा सकता है। ये सस्ता भी है और जो इसकी पाँच किलोमीटर की रेंज है, अगर इस मतलब सेक्टर में देखा जाए, इस कैटेगरी के ड्रोन्स को देखा जाए इस सेगमेंट में, तो ये इसका रेंज जो है बहुत ही अच्छा है इस सेगमेंट के लिए। लेकिन अगर आप में से किसी को ऐसा लगता है कि रेंज ज़्यादा होनी चाहिए थी तो उसका भी ऑफर दिया गया है poland के द्वारा हम लोगों को। इसी का एक दूसरा वेरिएंट है जिसका नाम है स्काई सेबर। स्काई सेबर को जो हम लोगों को दिया गया है ऑफर, इसकी रेंज मैं आपको बता दूं सौ प्लस किलोमीटर की है। एक सौ से ज़्यादा किलोमीटर तक दूरी तक ये डिटेक्ट करके मार के गिरा सकता है। बस इसमें प्रॉब्लम इतना ही है कि ये कॉम्पैक्ट नहीं है, ये इतना बड़ा है कि इसको दस चक्के वाला ट्रक के ऊपर माउंट करना पड़ता है, उसके बाद इसको आप ले जा सकते हैं। इसे आप छुपा कर यूज नहीं कर सकते हैं। ये एक बहुत इनॉर्मस साइज है इसका, बहुत बड़ा साइज है इसका। तो ये सिर्फ वही एक इसमें कमी है कि ये बहुत बड़ा है और इसका मूवमेंट अगर हम एक जगह से दूसरी जगह ले जाएं तो दूसरे को भी इसका मूवमेंट पता चल जाता है कभी-कभी। मुझे ऐसा लगता है कि बड़ा होना भी खराब नहीं है और छोटा वाला भी खराब नहीं है। मुझे ऐसा लगता है, मैं मेरे हिसाब से बहुत बता रहा हूँ कि भारत को ये दोनों लेने चाहिए। स्काई कंट्रोल जो छोटा है, कॉम्पैक्ट है, दो आदमियों द्वारा यूज के मतलब उसको कहीं भी डिप्लॉय कर सकते हैं, उसे हम टैक्टिकल यूज के लिए रख सकते हैं। मतलब जहां जहां पे आपको चाहिए या आपको लगता है कि इस बार ये कहीं से इस जगह से आपको लग रहा है कि ड्रोन्स आते हैं या आएंगे, तो वहां पे आप डिटेक्ट लगा सकते हैं, मूवमेंट करा सकते हैं, कहीं भी उसको उठा के डिप्लॉय कर सकते हैं। और बड़ा जो सेबर वाला है इसे हमें भी लेना चाहिए और इसे एक सेफ और सीक्रेट जगह पर रखकर इसको चालू रखना चाहिए, क्योंकि इसका रेंज भी ज़्यादा है और ये सौ किलोमीटर दूर से भी बता देगा। और ये मोस्टली कहाँ लगाना चाहिए, जहाँ से रेगुलर ड्रोन्स वगैरह की एंट्री होते रहती है, तो ये उस एरिया को भी कवर कर लेगा, प्लस एक्स्ट्रा एरियाज को भी ये कवर कर सकता है एनी ऑफ द डिटेक्शन के लिए कोई भी चीज का। तो मेरे हिसाब से तो दोनों लेना चाहिए, दोनों ही काफी महत्वपूर्ण है। आपको क्या लगता है ये बताइएगा। और एक बात बता दूं, स्काई सेबर जो है बड़ा वाला जो है, ये जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ये बड़ा वाला सिस्टम जो है ये अकेले poland ने नहीं बनाया है, ये जॉइंट आपका प्रोडक्शन है विथ britain और poland ने ये मिलकर बनाया है। और britain में इसे, इंग्लैंड में इसे लैंड सेप्टर के नाम से जाना जाता है। अभी आप बताएं मुझे, इंग्लैंड भी ये दे, देने को रेडी है, poland भी देने को रेडी है, हम किसी से भी ले लें, लेने में दिक्कत नहीं है, लेकिन हम लोग ऐसा टेक्नोलॉजी क्यों नहीं डेवलप कर रहे हैं, मेरा क्वेश्चन ये है। हम लोगों को भी ऐसी टेक्नोलॉजी डिपेंड करनी चाहिए। जब हम आत्मनिर्भर की बात करते हैं तो हर जगह से आत्मनिर्भर होना चाहिए। हाँ, इक्का दुक्का चीज हर एक चीज नहीं कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट जो चीजें हम ले रहे हैं उसके हिसाब से हम नए चीजों को इन्वेंट कर सकते हैं, इससे एडवांस, या इसको देखा देखी कि नेक्स्ट टाइम हमको कुछ ऐसा फ्यूचर का सोच के कुछ तो बनाना चाहिए। आप लोगों को क्या लगता है बताइएगा। मेरे हिसाब से तो दोनों लेना चाहिए, आपको क्या लगता है कौन सा सही रहेगा भारत के लिए, ये जरूर बताइएगा। अभी तक तो इतना ही इस खबर में था। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।